हे गुड मॉनिंग चिल्रण आज हम सिखेंगे हिंदी सब्जेक्ट पेज नमबर वन 414 पे है टसे टमाटर टसे टब पढ़िये और लिखिये पहले हम ट्रेस करेंगे फिर हम लिखेंगे तो फर्स्ट है standing line and फिर जैसे हम C लिखते है ना वैसे simply C करना है और then slipping line टसे टमाटर स्टेंडिंग लाइन फिर कव स्टेंडिंग लाइन फिर कव स्टेंडिंग लाइन और बोलना है टसे टमाटर अभी हम simply यहाँ पे लिखेंगे देखो चल्राण यहाँ तब टस्ट किया है हमें भी टस्ट करना है standing line and curve slipping line टसे टमाटर टसे टब टसे टमाटर टसे टब ओके यह तो एकदम easy है तो आपको यहाँ तक फिल करना है अभी हम लेंगे activity चित्रो को पहजान कर उसके नाम का पहला अक्षर लिख कर शब्द पूरा कीजिए चलो हम करते हैं यह क्या है गमला तो इसमें क्या लिखा है मा ला तो क्या बाती है गमला में गबाती है क्या बाती है तो हम यहां पे लिखेंगे गर चल अभी से दिखो यह फॉर्स है ना अभी हमने गर तो लिखा अभी यह पूरा हमें रीड करना है गमला गमला हो गया ना यह वाला तो आपको भी ऐसे ही करना मैं जो भी रिपीट करें ना वह आपको वर्ड्स है ना जो मैं अभी लिख रही हूं वह आपको बुक में भी लिखने है और बोलने हैं रीड करके ही लिखना है अभी आप छोटे बेबी नहीं हो आपको छोटे छोटे जो सेंटेंस होते हैं वह रीड करके ही लिखने है अभी सेकेंड है यह क्या है ज से जग तो यहा यहां पर लिखेंगे जोग, जोग, हो गया, अभी सेकंड, यह क्या है, क से कमल, तो यहां पर म और लो दिया है, तो हम क्या लिखेंगे, कमल, तो म लो दिया है, क्या बाकी है, क, तो अभी पूरा रेट करेंगे, कमल, तगए कमल अभी यहां पे है ये है तग तो ये टबग तो क्या दिया है और तो क्या बाकि एक है तोолет जो हमने सिकए वही लिखना बाकि है तो अभी यहांक पे हम लिखेंगे टगए टब क्या भिवर क्या है पिली है देह तो घर में र दिया है तो कौन सा वियंजन बाकी है घर तो हम यह आपे लिखेंगे घर हो गया घर अभी पूरा में रीड कर दे हूं गमला जग जग कमला कमल टब टब घर ओके? राइट टुडिस देट यह थर्टी ट्वेल टुड़ाउजन ट्वेंटी और कौन सा डे है? वेडनेस दे स्वारी वेडनेस दे अभी है पेज नमबर फिफ्टी पे ठ से ठपा ठ से ठठेरा ओके? तो हम यह करते है इसमें भी जैसे हमने ट किया ना वैसे ही वहाँ से ही कंटिनेशन में थोड़ आगे जाओगे तो ठ से ठपा ठ से ठठेरा देखो यह हमने यहां तक किया ट किया अभी थोड़ आगे जाना है टन लेके तो यह क्या होगे? ठ से ठठेरा लास्ट में स्लिपिंग लाइन तो आएगा ना आपको पहले ट करना है उसके बाद ही ठ करना है तो यह ट यहां तक ट आता है फिर यहां से कंटिनेशन में राउंड लेना है तो आएगा ठ से ठपा ओके अभी हम यहां पे रैट डाउं करते है यहां तक हमारा ट अभी यहां से उपर देखो चिल्डरन जोइंट नहीं है थोड़ा से आपको यहां पे रखना है पूरा जोइंट नहीं करना है ओके स्लिपिंग लाइन थ से ठपा बोलो और लिखो ओके यहां तक फिल करो अभी हम एक्टिविटी करेंगे शब्द देख कर लिखिए बट हमें क्या करना है बोलना है और लिखना है यह क्या है स्वर है हमारा एक तो फिर्स्ट है स्वर और यह है विंजन तो बोलो और लिखो यह एकश कीcellर दोनों two lines के ब्लू लौ लाइन के बिट्विन ही लिखना है यह जो फिर्स्ट लाइन है उसमें भी टच करना है और लास्ट ब्लू लाइन है वो पी टच होनी चाहिए है जट च त तो ये हम लिखेंगे हमारा जट ट ओके देखो मैं दोनों ब्लू लाइन में टच करके लिख रही हूँ न वैसे ही आपको लिखना है गजद देखो चिद्रण ये है न आपको बोल के ही लिखना है ऐसा नहीं है कि देखा और लिख लिया ओके अभी आपको रीड करना भी सिखना है ऐसे ही आपको यहां तक लिखना है और ममा के साम में यह सारे वर्ट्स पढ़ने हैं और लिखने हैं जैसे यह हम होमबुक में नोटबुक में लिख रहे हैं ना से में यह भी आपको लिखने हैं न वेडनस दे थैंक यू चिल्रन